Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है। मैं आपका दोस्त पुस्तकालय अध्यक्ष सुमेर सिंह कछावा इस LIBRARY SCIENCE के प्लेटफॉर्म पर जोरदार स्वागत करता हूं। मैं आज इस क्लास के माध्यम से आपको ये और एक सरप्राइज, एक और सरप्राइज देने के लिए आया हूं कि जो हमने 31 जुलाई को जो मेगा टेस्ट रखा था, ठीक है ना, उसका जो रिजल्ट हम जो है हमारा जो सेकंड मेगा टेस्ट होगा उस दिन हम सुनाने वाले हैं, ठीक है भाई। और मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जिन्होंने अभी तक हमारे ऐप को डाउनलोड नहीं किया है वो तुरंत प्रभाव से जाकर ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को प्ले स्टोर में जाकर ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। जो हमारा 31 जुलाई का जो मेगा टेस्ट था बहुत शानदार था, करीबन 1400 लोगों ने भाग लिया था, ठीक है ना, 1400 कम से कम 1400 लोगों ने ऑल ओवर इंडिया, ध्यान रखना ऑल ओवर इंडिया लोगों ने जो है इसका भाग लिया था। और फिर हमने देखा जो वहां पर बच्चों की जो, अ, क्वेश्चन अटेंड करने की जो एक्यूरेसी थी वो एक्यूरेसी वहां से 50 से 55% के बीच में थी, ठीक है। जो टोटल एक्यूरेसी थी वो 50 से 55% पर जो है वो क्या थी भाई, जो एक्यूरेसी थी। लेकिन मैंने उस पेपर को वापस एनालिसिस किया और आप उस पेपर के अंदर देखा होगा कि उस मेगा टेस्ट के अंदर मैंने हर एक टॉपिक से एक एक क्वेश्चन उठाया था, ठीक है ना, हर एक टॉपिक से क्वेश्चन उठाया ताकि, ताकि आप जो है पूरा पेपर कवर हो सके। तो इसी विषय के साथ, इसी जो है चर्चा के साथ हम शुरू करते हैं अगली इंपॉर्टेंट सूचना। इंपॉर्टेंट सूचना यह है कि आपको एक बार फिर से, आपको एक बार फिर से आमंत्रित करने के लिए आया हूं हमारे जो है फ्री ऑनलाइन मेगा टेस्ट, ठीक है ना भाई। आपको फिर से ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप पर आपको फिर से आपको आमंत्रित करने के लिए आया हूं। आपको जो है जो भी विद्यार्थी इस मेगा टेस्ट में शामिल होना चाहते हैं, ध्यान दीजिए, इस मेगा टेस्ट में शामिल होना चाहते हैं जिसका नाम है फ्री ऑनलाइन मेगा टेस्ट, वो हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप फालतू में गुमराह मत होइए, ठीक है ना। आप भाग्यशाली हैं कि आप एक सेलेक्टेड टीचर से पढ़ रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आप भाग्यशाली हैं। मैं बता रहा हूं, मैं आपको कई लोगों के, कई स्टूडेंट के फोन आते हैं, अलग-अलग कमेंट करते हैं। मैं अब ज्यादा कमेंट आपको सो आपको बताऊंगा तो शायद आप लोग कहेंगे सर अपनी प्रशंसा कर रहे हैं। मैं 21 जून से पहले तो मुझे कोई जानता ही नहीं था, 21 जून से 21 जून को वो पहला वीडियो वायरल हुआ था टाइप्स ऑफ सब्जेक्ट, ठीक है ना, विषय के प्रकार, मजाक मजाक में क्या पता इतने लोग जुड़ गए थे, ठीक है ना। सब्सक्राइबर भी बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, ठीक है ना। एक पिछले एक महीने में साढ़े छह हजार सब्सक्राइब, बिल्कुल नया चैनल था। ये सब लोग सब आपके प्रे, प्रेम की वजह से, आपके स्नेह की वजह से हुआ, ठीक है ना। आपने जितना ज्यादा पसंद किया मुझे, मेरे टीचिंग स्टाइल की तारीफ की थी, ठीक है ना। अब मैं ज्यादा तो नहीं कहना चाहता हूँ। एक लड़का, ठीक है, नाम तो मैं भूल गया उसका, उसने क्या, उसके शब्द सुनना आप, उसने मुझे, मैंने अच्छे नंबर आए तो उसमें स्टार्टिंग में वो फर्स्ट रैंक में था, ठीक है, फर्स्ट रैंक आई थी शुरुआत के एक डेढ़ घंटे में, आ, उसका नाम भूल गया सॉरी मैं। तो उसका मैंने फोन किया था बधाई देने के लिए, तो उनके शब्द थे, उस बच्चे के शब्द क्या थे कि जैसे सतयुग में, ठीक है ना, अर्जुन को भगवान कृष्ण मिले थे, वैसे वैसे इस इस librarian bharti 2022 में आप जो है मुझे मिले हैं। ये शब्द थे उसके, उसके 180 नंबर आए थे, 180 नंबर थे 200 आउट ऑफ 200 में से उसके ये सब थे। उन्होंने दूसरी बात क्या की कि सर जैसा आपने कहा था वैसा मैंने किया था, जैसा आपने कहा कि नोट्स बनाओ तो मैं नोट्स बनाता रहा था। फिर उन्होंने कहा जिस तरीके से आपको रिवीजन करना था मैं रिवीजन करता रहा, जैसा आपने मुझे गाइड किया वैसा वैसा मैं चलता रहा। मैं आज भी फिर से कह रहा हूं, एक बार आपको नोट्स बनाकर पढ़ना है, ठीक है ना भाई। और ऐप के अंदर मैंने बहुत सारे टेस्ट सीरीज वगैरह डाल दिए, आप बिल्कुल टेस्ट सीरीज दीजिए। अब हमारा जो syllabus है बिल्कुल दो दिन के अंदर कंप्लीट होने वाला है। कैटलॉगिंग का जो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है ट्रिपल सी और ए सी आर टू जो समाप्त हो चुका है। अब जो हमें एक, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट की जो एक जो वीडियो लेकर आने वाला हूं, जिसमें प्रैक्टिकल जो सवाल कैसे बनते हैं। जैसे मान लो किसी किताब का लेखक का नाम है रमेश कुमार, तो रमेश कुमार को ट्रिपल सी के अनुसार कैसे लिखेंगे, उस प्रविष्टि में, उस एंट्री में हम कैसे लिखेंगे, ए सी आर टू के अनुसार एजुकेशन दिल्ली मिनिस्ट्री को कैसे लिखेंगे, इस टाइप से बहुत सारी चीजें, कौन से चीज को कौन से सिंबल से जोड़ेंगे, ऐसे बहुत सारे जो क्वेश्चंस जो हैं मैं अलग से ऐप के अंदर ला रहा हूं। और जिन लोगों ने जिन लोगों ने फर्स्ट जो हमारा मेगा टेस्ट हुआ था इकतीस जुलाई को, जिन्होंने नहीं दिया है, जिन्होंने अटेंड नहीं किया है, वो अभी भी जाकर हमारे ऐप के अंदर जाकर वो है उस मेगा टेस्ट को अटेंड कर सकते हैं। लेकिन एक चीज आपको बताना चाहता हूं, जब भी आप कोई मेगा टेस्ट देते हो और मेगा टेस्ट देने के बाद जो सवाल गलत होते हैं उनको आप जरूर एनालिसिस कीजिए, बिल्कुल बिल्कुल जरूर एनालिसिस कीजिए। मैं आपको जो थर्ड ग्रेड का जो लेवल है उस इसके हिसाब से पढ़ा रहा हूं। कहां से सवाल बनेंगे, कैसे सवाल आएगा, उसी तरीके से मैं पढ़ा रहा हूं। तो एक बार फिर से हम जो है ऑनलाइन मेगा टेस्ट के अंदर मिलने वाले हैं। आपको एक बार फिर से मेरी तरफ से इनविटेशन है, आपको आमंत्रित कर रहा हूं rajasthan librarian bharti परीक्षा 2022, जिसका जिसके अंदर मैं आपको फ्री ऑनलाइन मेगा टेस्ट, जो हमारा सेकंड मेगा टेस्ट, ध्यान दीजिए, ये सेकंड मेगा टेस्ट जो है आपके 14 अगस्त 2022 को होने वाला है। ध्यान दीजिए आप, 14 अगस्त 2022 को होने वाला ये मेगा टेस्ट है। तब तक मैंने ये थोड़ा, मैं चाहता था परसों भी रख सकता था, संडे को मैं आपको, ठीक है ना, परसों संडे को भी रख सकता था, लेकिन मैंने 14 तारीख इसलिए चुना था, 7 तारीख को भी संडे है, लेकिन मैंने फिर भी 14 तारीख जो है चुना था, क्योंकि 14 तारीख तक आप एक बार अच्छी तरीके से रिवीजन कर लीजिए, बढ़िया First Class पढ़ लीजिए, नोट्स बना लीजिए, और ऐप के अंदर जितने भी टेस्ट सीरीज है उन सारी टेस्ट सीरीज को अटेंड कीजिए आप। फिर 14 तारीख को जो है आप हमारे साथ इस मेगा टेस्ट में भाग लीजिए और अपने आप का मूल्यांकन कीजिए आप, ठीक है ना भाई। मैं आप मूल्यांकन कीजिए कि भाई कहाँ हमसे गलती हुई है, कैसे गलती हुई है, ताकि हम 14 तारीख के बाद जब 15 तारीख को इसका सॉल्यूशन कराएंगे, ठीक है ना, इसी यूट्यूब चैनल पर, तब आपको पता चलेगा कि हमने कैसे गलती कर देते स्टूडेंट, क्या क्या कमी रह जाती है स्टूडेंट के अंदर। वो सारी चीजें हम 15 अगस्त को लाइव आकर एक मैराथन क्लास, 15 अगस्त को एक मैराथन क्लास लाएंगे, जिसके अंदर हम आपसे क्या गलती हो जाती है परीक्षा में, कैसे गलती को रोकना है, किस तरीके से अटेंड करना है, कैसे सवाल को छोड़ना है, ध्यान दीजिए आप, ठीक है ना। तो हम उसके बारे में बहुत सारी चर्चा कर, चर्चा करेंगे। तो आपको एक बार फिर से हमारे ऑनलाइन स्कूल इंडिया में जोरदार स्वागत है। ये मेरे WhatsApp नंबर है, कभी कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको, ठीक है ना भाई, इस WhatsApp नंबर पर जहां तक हो सके मैसेज कीजिए, ज्यादा फोन मत कीजिए, मैं बिजी रहता हूं, क्योंकि संडे के बाद मैं अपनी किताब के अंदर बिजी हो जाऊंगा। जल्द आपको मेरी किताब आएगी, लेकिन मैं ये चाहता हूं किताब इतनी बढ़िया निकालोगे ताकि आपको थ्योरी, अगर आपको थ्योरी ध्यान रखना, अगर मेरे द्वारा लिखा गया कंटेंट अगर आपने सही ढंग से पढ़ लिया तो वो ऑब्जेक्टिव वाली किताब मात्र आप 5 दिन के अंदर पूरी कर दोगे। आप 5 दिन ज्यादा बता रहा हूं मैं, अगर आप चाहते तो 3 दिन में भी पूरी कर सकते हैं आप, लेकिन उसके लिए थ्योरी कंटेंट जो है आपको अच्छी तरीके से पढ़ा होना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि सर हमें आपकी किताब चाहिए, मैं बता देता हूं जिन्होंने कंटेंट नहीं पढ़ा है मेरा, वो किताब आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगी। इसलिए मैं कह रहा हूं आपको कंटेंट जरूर पढ़े। मैं आपको अभी इसलिए टाइम दिया मैंने 14 तारीख तक, ठीक है ना, 13 तारीख तक आप अच्छी तरीके से रिवीजन कीजिए। 14 तारीख को शाम को 6 बजे ठीक है ना। चौदह तारीख के शाम को छह बजे हमारा ये ऑनलाइन मेगा टेस्ट, दूसरा ऑनलाइन मेगा टेस्ट ये शुरू हो जाएगा, जो अगले सुबह तक, अगले सुबह छह बजे तक चलेगा। इसलिए मैं आपको ये बताना चाहता हूं, वास्तव में अगर आप सिलेक्शन चाहते हो इस LIBRARY SCIENCE में, ठीक है ना भाई, तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए आपको, ठीक है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आज मैंने डिसाइड किया था, ऐप के अंदर यूनिट वन टू थ्री फोर यूनिट है, फोर यूनिट के नीचे एक में एक डाउट क्लास का ध्यान रखना, एक डाउट क्लास के जो है एक लिंक शेयर करना चाहता हूं। इसके अंदर जो भी आप मुझे व्हाट्सएप से सवाल भेज रहे हैं उन सारे सवालों को जो है उस डाउट क्लास में कराने वाला हूं। तो मेरी जो डाउट क्लास है आपको जरूर अटेंड करनी है, ध्यान है। उसमें बहुत सारी ऐसी नई चीजें जो आपको कंफ्यूज कर देती है उसको मैं सॉल्यूशन कराने वाला। क्यों? क्योंकि अब दो तीन दिन के अंदर ये कोर्स पूरा हो जाएगा, उसके बाद मेरा बस यही काम रहेगा, अधिक से अधिक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराना, आपसे बात करना, आपके डाउट को क्लियर करना, सारी चीजें जो हम ऐप के अंदर करने वाले हैं। तो जो भी विद्यार्थी इसको देख रहे हैं, आप जो यूट्यूब के नीचे जो डिस्क्रिप्शन लिंक है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, हमारा ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप का जो है वो क्या है भाई, लिंक दिया हुआ है, वहां से आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना भाई। ज्वाइन करने के लिए हमारा जो ऐप है ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को आप तुरंत प्रभाव से डाउनलोड कर लीजिए भाई। ये हमारा ऐप का जो है लोगो है, इस लोगो को ध्यान दीजिए, ठीक है ना भाई। सबसे बड़ी बात यह है कि आप जो हैं, आपने शुरुआत में इतना स्नेह और इतनी प्रशंसा की, तो मैं आजकल आपका हर एक टॉपिक, माना कि मैं धीरे पढ़ा रहा हूं, लोग बच्चे कहते हैं कोर्स कराओ कोर्स कराओ, मैंने उनको एक ही बात कही है, जो टॉपिक मैंने पढ़ाया है आपको उसको यूट्यूब पे डाल के देख लीजिए, जो है यूट्यूब पे डाल के देख लीजिए, और भी टीचर पढ़ा रहे होंगे, जो टॉपिक मैंने पढ़ाया है आपको वही टॉपिक यूट्यूब में डाल दीजिए, और जिन्होंने वो टॉपिक दूसरे दूसरे लोगों ने पढ़ाया है उनके और मेरे जो पढ़ाने का जो तरीका है, समझाने का तरीका है, कंटेंट है, उसमें आप तुलना कर लीजिए और उसके बाद डिसाइड कर लीजिए कि मेरे साथ रहना है या उन लोगों के साथ रहना है। मैं तो आपको सीधी बात बता रहा हूं मैं, ठीक है भाई। आप, मैं तो बिल्कुल ऑनलाइन आना ही नहीं चाहता था, पता नहीं क्या चमत्कार हुआ था, आपके कर्मों में लिखा था मेरे द्वारा पढ़ना और मेरे कर्मों में लिखा था आपको ऑनलाइन आकर पढ़ाना, ठीक है ना। ये पता नहीं क्या विचित्र कहानी होती, बाकी मेरा कोई ऐसा मकसद नहीं था, लेकिन आप लोगों के प्रेम से आज ऑल ओवर इंडिया जो है फोन आते हैं एनवीएस के नवोदय विद्यालय के कोर्स के लिए, केवीएस कोर्स के लिए, बिहार librarian course के लिए मेरे पास आते हैं खूब फोन कि सर एनवीएस शुरू करो। मैंने उनको बच्चों को कहा मैं सबसे पहले राजस्थान का syllabus कंप्लीट करूंगा, पूरी अच्छी तरीके से पढ़ाऊंगा, क्योंकि मैं कोई भी कार्य करता हूं तो एक बार में एक काम लेता हूं। मेरा वो है इधर हाथ पैर मारने की आदत नहीं है। मैं ये चाहता हूं कि मेरे ऐप के अंदर जितने भी लोग जुड़े हुए हैं मैं चाहता हूं कि मैं उनको जितना हो सके जो नॉलेज है, ज्ञान है, उनको डिलीवर करूं। मैं फोन आते एनवीएस की क्लास लो, मैंने कहा नहीं, पहले मैं राजस्थान की क्लास पूरी करूंगा। जब पूरा कोर्स हो जाएगा, जब बच्चे संतुष्ट हो जाएंगे, जब डाउट क्लास उनकी मैं क्लियर कर दूंगा, डाउट सवाल क्लियर कर दूंगा, उसके बाद मैं आगे कोई स्टेप उठाऊंगा। तब तक मैं सिर्फ राजस्थान लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड पर ही फोकस करूंगा। और जो विद्यार्थी टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं, ध्यान दीजिए, तो फिर आपको ध्यान रखना है चौदह अगस्त को जो मिलते हैं, उससे पहले जो भी विद्यार्थी इस ऐप को देख रहे हैं, इस ऐप को आप जरूर डाउनलोड कर लीजिए। इस ऐप के अंदर सब कुछ मिलेगा आपको, यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज मिलेगी, इसके अंदर मिक्स टेस्ट सीरीज मिलेगी। अब जैसे जैसे सवाल बन रहे हैं, जैसे ही कोर्स खत्म होगा उसके अंदर जो है सवालों की भरमार होगी। ध्यान दीजिए आप, टॉप के सवाल हो गए, सारी चीजें आप जो बिल्कुल अच्छा महसूस करोगे। और सबसे पहले विद्यार्थियों, हमने जो है टेस्ट सीरीज को भी अलग अलग तरीके से हंड्रेड टेस्ट सीरीज देने का वादा किया, बिल्कुल हंड्रेड देंगे आपको। हमने सबसे पहले यूनिट वाइज दिया है, ठीक है, उसके बाद हम मिक्स टेस्ट सीरीज देंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर टेस्ट सीरीज देंगे, मेगा टेस्ट जो हमारा मेगा टेस्ट है वो वापस ऐप के अंदर दिया जाएगा। और एग्जाम से पहले हम ऐसे दस मॉडल पेपर तैयार करेंगे जो आप एक सितंबर से लगाकर दस सितंबर तक डेली वो मॉडल पेपर आपको देना है। डेली मॉडल पेपर का मतलब होता है एक मॉडल पेपर में सौ क्वेश्चन होंगे, तो दस मतलब दस मतलब एक हजार क्वेश्चन एग्जाम से पहले आप जो है उनको सॉल्व करके जाओगे। आप दस मॉडल पेपर आपको एग्जाम से पहले मिलेंगे, डेली एक मॉडल पेपर खुलेगा आपका ऐप के अंदर, ठीक है ना। रोज आप शाम को दिन भर पढ़ाई करोगे, शाम को वो मॉडल पेपर अटेंड करना, इससे आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा और उनमें से कोई सवाल गलत भी हो जाएगा आपका तो फिर हाथों हाथ आपको उस टॉपिक को रिवीजन भी करना है। तरीका बताएंगे आपको कैसे सब्जेक्ट को इंप्रूवमेंट करना है, मैंने कैसे इंप्रूवमेंट किया था, कौन सा क्वेश्चन आपको डायरेक्ट पढ़ना है, ऐसे बहुत सारी जो ट्रिक है आपके साथ मैं शेयर करूंगा, ठीक है भाई। जो भी आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हो, हमारा जो ऐप है ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप है, वो आप उसको डाउनलोड कर लीजिए। जो है अगर आपको कोई इंक्वायरी लेनी है, ठीक है, आप इस पर भी बात कीजिए। कल बहुत सारे लोगों का फोन आया था, एक, एक लड़की का फोन आया था, ठीक है ना, उसने कहा था सर मैं पिछली भर्ती में पॉइंट चालीस से रही थी, वो पॉइंट चालीस से, ध्यान रखना, पॉइंट फोर्टी, पॉइंट चालीस से वो रही थी। उसने कहा पिछले साल मैंने कई कोचिंग वोचिंग कहीं नहीं की, से सारी चीजें, लेकिन इस बार उन्होंने कहा जब मैंने आपके यूट्यूब चैनल पर आपकी क्लासें देखी तो कहीं ना कहीं मुझे बहुत सारी चीजें नई जो है मिली हैं देखने के लिए। तो मैंने उनको समझाया कि भाई आप क्या चाहते हो, तो उन्होंने कहा सर आपकी जो क्लासेस है बिल्कुल जो कंटेंट है, डीपली कंटेंट आप पढ़ा रहे हो, ऐसा कंटेंट किताबों के अंदर नहीं है। तो उस लड़की ने इतनी प्रशंसा की और उसने हाथों हाथ मेरा जो कोर्स अटेंड किया था।
उन्होंने कहा कि सर पिछली बार तो मेरा पॉइंट चालीस से रह गई, कहीं ऐसा नहीं हो कि मेरा इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ, अगर कोई मेरे से चार पांच सवाल दस सवाल भी हेल्प भी मिल जाएगी तो भी मेरे लिए इनफ है। तो उसने लड़की ने हाथों हाथ इस, इस जो है ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को ले लिया था, ठीक है ना। और फिर उसने जो मेरे टॉपिक देखे थे, चाहे वो ट्रिपल सी हो, चाहे ए एस सी आर टू हो, चाहे डी डी सी हो, चाहे सी सी हो, चाहे यू डी सी हो, सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन हो, कई किताबों के अंदर ये चौथी यूनिट है ही नहीं सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन की, लेकिन फिर भी मैंने बहुत अच्छे तरीके से कराया। मैं अब मेरे मैं जो बच्चे जिस तरीके से बच्चों के फोन आते हैं मेरे पास, मैं खुद भी थोड़ा सेंसिटिव हो जाता हूँ, संवेदनशील हो जाता हूँ कि इन आप लोगों ने मेरे ऊपर इतना भरोसा किया है, तो कहीं ना कहीं मैं आपको वापस ऐसा दुगना दुगना मैटर दूं, अच्छा शानदार मैटर दूं, बिल्कुल ऑथेंटिक मैटर दूं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि आपका सिलेक्शन मेरा सबसे बड़ा उद्देश्य है। आप सिलेक्शन होगा तो आप सिलेक्शन हो गया तो आप ज्वाइनिंग करने जाओगे तो लोग अगले जब नेक्स्ट वैकेंसी आएगी तो लोग आपसे बातचीत करेंगे, पूछेंगे भाई कहाँ से पढ़ा, तो आप मेरा रेफरेंस देंगे, तो और ज़्यादा मैं जो है और अच्छा प्रयास करने की कोशिश करूंगा, ठीक है भाई। तो जो विद्यार्थी और जो विद्यार्थी हमारे इस कोर्स को लेना चाहते हैं, ये ऑफर अभी भी नौ सौ निन्यानवे का ही है, ध्यान रखना। लोगों ने कहा था, कुछ लोगों ने कहा सर ऑफर बढ़ा दो, कुछ लोगों ने कहा इससे कम करो, मैंने कहा नहीं, हमारे वो ऐसा सिस्टम नहीं है, हमने जो बात कर ली वो फाइनल है। हम ना तो नौ सौ निन्यानवे से कम करेंगे, ठीक है ना, कि सर फलाने कोचिंग ने पांच हजार से दो हजार कर दिया एंड फलाने ने ऐसा कर दिया, मैं कहा नहीं, हम, हम, हम आपका ऑफर ये लास्ट आपके पंद्रह अगस्त तक, ठीक है भाई, ये लास्ट आपके जो है पंद्रह अगस्त, सॉरी चौदह पंद्रह अगस्त तक ऑफर है। एक लड़की ने कहा सर मैं दो दिन के बाद लूंगा, ठीक है, मैंने कहा कोई बात नहीं, आपको राखी तक जो है ये ऑफर रहेगा। फिर मैंने कहा पंद्रह अगस्त तक यही ऑफर रहेगा, ध्यान रखना, क्योंकि पंद्रह अगस्त के बाद टेस्ट सीरीज देने के बाद बहुत सारे जो लोग हैं उनका मन भटकेगा और हमारी तरफ आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि मैंने आपको कहा था सिर्फ ये पैंतालीस घंटे का कोर्स है। कितने घंटे का है भाई? ये पैंतालीस घंटे का कोर्स है, ध्यान रखना, सिर्फ पैंतालीस घंटे का कोर्स है ये। अगर रोज पांच घंटे भी पढ़ते हो तो आपका ध्यान रखना नौ दिन के अंदर ये कोर्स पूरा हो जाता है। फिर आपको रिवीजन करना है और टेस्ट सीरीज देनी है, ठीक है। और किताब, मेरी किताब के बारे में भी आपको जल्द एक धमाका करेंगे, हमारे किताब के अंदर क्या है, क्या नई चीजें हैं, कैसे हैं, वो जल्द आपको बताएंगे आपको, ठीक है ना भाई। तब तक आप है ना थोड़ा सा धैर्य रखें। मेरी आदत है, मैं हमेशा वो मारवाड़ी में क्या होता है, कोई चीज हमें, कोई चीज हमेशा ठाठार खानी चाहिए, ठाठार उताव उतावलापन नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना। बोलते बोलते खाते हैं ना तो मुंह बोल जाता है, तो वी शुड ईट ठाठार, हमें जो कोई भी चीज ठाठार के खानी चाहिए, ध्यान रखना, ठीक है ना। तो जल्द हमारा जो ये ऑफर है, ध्यान रखना, नौ सौ निन्यानवे का, ये पंद्रह अगस्त तक रहेगा। इसके बाद स्थितियां क्या चेंज होती है, लेकिन इससे कम नहीं होगा, ये ध्यान रखना।
इससे कम कभी भी नहीं होगा, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। इससे कम क्या होगा, इसलिए तो मैंने नौ सौ निन्यानवे रखा था। जब मेरा पहला वीडियो वायरल हुआ था 21 जून को, जब 22 जून को मेरे पास डेढ़ सौ कॉल आए थे, उन्होंने यही कहा था भाई हमने फलानी क्लास से वहां से मैंने हमने चार हजार तीन हजार में खरीद लिया, हम आपसे ज्यादा पैसे नहीं दे सकते। मैंने कहा नौ सौ निन्यानवे रखते हैं, ठीक है ना, इस बार हम ऐसा रखेंगे। आपको पता है कि नौ सौ निन्यानवे के अंदर तो एक अच्छी ड्रेस भी नहीं आती, फिर भी मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं, मुझे इस बार पॉपुलैरिटी प्राप्त करनी है, पैसा तो आगे हम कमा लेंगे, कोई बात नहीं है, लेकिन नाम कमाना सबसे बड़ा होता है, ठीक है ना। क्योंकि जब आप लोगों ने इतना विश्वास किया मेरे ऊपर, तो मेरा भी अब ड्यूटी बन गई है कि मैं आपको अच्छा से अच्छा पढ़ाऊं मैं, ठीक है भाई, धन्यवाद। तो एक बार फिर से जी जी आइए भाई, एक बार फिर से आपका online school India for library science में जोरदार स्वागत है। हमने अभी तक कैटलॉगिंग के अंदर बहुत सारे टॉपिक पढ़ लिए, ट्रिपल सी पढ़ लिया, ए सी आर टू पढ़ लिया, ठीक है भाई, कैटलॉगिंग कोड पढ़ लिया हमने, इनर फॉर्म पढ़ लिया, फिजिकल फॉर्म पढ़ लिया था, ठीक है भाई। आज जो हम है दो छोटे छोटे टॉपिक के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जिसका पहला नाम है सीसीएफ। सीसीएफ का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये फॉर्म ध्यान रखना, सीसीएफ की फुल फॉर्म है, ध्यान रखना। ये सवाल आया था आपके इसरो के पेपर में आया था, ध्यान दीजिए आप, ये सवाल आपके इसरो के पेपर में आया था। सीसीएफ की फुल फॉर्म क्या है, तो सीसीएफ की फुल फॉर्म है कॉमन कम्युनिकेशन फॉर्मेट, ध्यान दीजिए। सीसीएफ की फुल फॉर्म क्या है भाई, कॉमन कम्युनिकेशन फॉर्मेट है, जिसको डेवलप्ड सीसीएफ को विकसित किया गया किसके द्वारा भाई, यूनेस्को के द्वारा। ये भी कहीं डीएसएसबी के अंदर भी सवाल पूछा गया था। आप चिंता मत कीजिए, हमारी जो किताब आएगी ना उसके अंदर हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर दिए हैं, जिसमें से उनको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो है छांट लिए हैं, जो हमारे syllabus को कवर करते हैं वो वो हमने सवाल उनसे छांट दिए। ऐसे ऐसे टॉप के सवाल हमने दिए, ताकि जब आप 20-25 हमने प्रीवियस ईयर के पेपर दिए, ताकि जब आप कोर्स करो तो आपको पता होना चाहिए कि कौन से पेपर में इस syllabus के हिसाब से कौन से पेपर में कैसा सवाल बना है, ताकि आपको और ज्यादा कॉन्फिडेंस आ जाए। तो सीसीएफ की फुल फॉर्म क्या है भाइयों, कॉमन कम्युनिकेशन फॉर्मेट है, जो विकसित किया गया किसके द्वारा, यूनेस्को के द्वारा। किसके द्वारा विकसित किया गया भाई, यूनेस्को के द्वारा। यूनेस्को ने अप्रैल उन्नीस सौ अठहत्तर में, ध्यान रखना, यूनेस्को ने अप्रैल उन्नीस सौ अठहत्तर में पीजीआई, पीजीआई का मतलब फुल फॉर्म याद रखना भाई, जनरल इंफॉर्मेशन प्रोग्राम के अंतर्गत सीसीएफ को विकसित किया गया था। सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल यह है भाई कि सीसीएफ की जो फुल फॉर्म क्या है, पहला सवाल तो ये बनेगा कॉमन कम्युनिकेशन फॉर्मेट। दूसरा सवाल बनेगा सीसीएफ को किसके द्वारा विकसित किया गया, यूनेस्को के द्वारा। और सीसीएफ को जो है विकसित कब किया गया था, अप्रैल 1978 में। ध्यान रखना, CCF was developed in April 1978, 1978 में पीजीआई जनरल इंफॉर्मेशन प्रोग्राम, ये जनरल इंफॉर्मेशन प्रोग्राम किसका है भाई, यूनेस्को का है, उसके अंतर्गत सीसीएफ का विकसित किया गया था। और सीसीएफ का फर्स्ट एडिशन याद कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट। फर्स्ट एडिशन आया था उन्नीस सौ चौरासी में, सेकेंड एडिशन आया था उन्नीस सौ अट्ठासी में और थर्ड एडिशन आया था उन्नीस सौ बानवे में। इसको याद करने का तरीका है चार चार साल बाद, ठीक है भाई। तो फर्स्ट एडिशन उन्नीस सौ चौरासी, सेकेंड एडिशन उन्नीस सौ अट्ठासी और थर्ड एडिशन उन्नीस सौ बानवे में आया था। ये तीनों याद कर लेना, एक सवाल जरूर पूछा जाएगा। अब वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सवाल एमपी के एग्जाम के अंदर आया था, जब मैं 2019 के अंदर एमपी भोपाल के अंदर जो हाईकोर्ट का एग्जाम देने के लिए गया था, तब ये सवाल मैंने पहली बार पढ़ा था कि सीसीएफ की अभिलेख संरचना, अभिलेख का मतलब क्या होता है, रिकॉर्ड। अभिलेख को अंग्रेजी में क्या कहते हैं भाई, रिकॉर्ड कहते हैं। जो है अभिलेख संरचना, रिकॉर्ड स्ट्रक्चर जो है किसका अनुरूप है भाई, आईएसओ सत्ताईस जीरो नौ। याद कर लेना भाई, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कई एग्जामों में इस सवाल को पूछा गया है, ध्यान रखना, कई एग्जाम के अंदर इन सवालों को पूछा गया है। सवाल क्या आएगा भाई, सीसीएफ की जो रिकॉर्ड स्ट्रक्चर है किसके अनुरूप है, तो ये याद कर लेना आईएसओ सत्ताईस जीरो नौ पर है। ध्यान दीजिए। सीसीएफ का जो थर्ड एडिशन आया था, थर्ड एडिशन कब आया था, थर्ड एडिशन देखिए आप इधर चौरासी अट्ठासी बानवे, ठीक है ना। तो थर्ड एडिशन आया था उन्नीस सौ बानवे में, ध्यान रखना। सीसीएफ का थर्ड एडिशन उन्नीस सौ बानवे में आया था। उनको दो भागों में प्रकाशित किया गया था। कितने भागों में प्रकाशित किया गया था भाई, दो भागों में, वेरी इंपॉर्टेंट। पहला भाग का नाम क्या है भाई, सीसीएफ बी। बी से क्या हो जाएगा, बिब्लियोग्राफिक डाटा, ठीक है भाई, बिब्लियोग्राफिक डाटा। और सीसीएफ एफ है, यहाँ आप एफ कर देना, सॉरी यहाँ पर सीसीएफ एफ है, ध्यान रखना, ठीक है। इसको काट के ऐसा कर दो, ठीक है भाई। सीसीएफ बी आगे, बी से क्या हो गया, bibliography database. CCF F, F करने के बाद डैश करके लिखो आप फैक्चुअल डाटा। क्या लिखोगे आप, फैक्चुअल डाटा कर देना, ठीक है भाई।
तो ध्यान रखना सीसीएफ के तीसरे एडिशन को दो भागों में बांटा गया है। पहला भाग है सीसीएफ बी, बी से हो गया बिब्लियोग्राफिक डाटा। दूसरा है सीसीएफ एफ, एफ से क्या हो गया फैक्चुअल डाटा। सीसीएफ अभिलेख के चार भाग होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। ये बार बार अभिलेख शब्द आ रहा है, अभिलेख का मतलब होता है रिकॉर्ड। क्या होता है भाई? रिकॉर्ड। सीसीएफ जो रिकॉर्ड है उसके कितने भाग होते हैं? चार भाग। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। कितने भाग होते हैं भाई? चार भाग होते हैं। पहले भाग का नाम क्या है भाई? रिकॉर्ड लेबल। क्या नाम है? Record label. दूसरे भाग का नाम क्या है भाई? डायरेक्टरी। तीसरे भाग का नाम है डाटा फील्ड और चौथे भाग का नाम है record separator. Very important question है भाई। सवाल आएगा सीसीएफ के रिकॉर्ड में कितने भाग है? चार भाग है, ठीक है ना भाई। चार भाग कौन कौन से हैं भाई? पहला है रिकॉर्ड लेबल, दो और दूसरा है डायरेक्टरी, तीसरा है डाटा फील्ड और चौथा रिकॉर्ड सेपरेटर। तो देखो पहला तो है रिकॉर्ड लेबल और चौथा है रिकॉर्ड सेपरेटर। ये भी डायरेक्टरी, ये भी डाटा, ध्यान रखना। ऊपर रिकॉर्ड लेबल, नीचे रिकॉर्ड सेपरेटर, बीच में क्या है? डी डी से याद कर लेना, डायरेक्टरी और डाटा फील्ड है, ध्यान रखना, याद हो जाएगा आपको। ऊपर रिकॉर्ड लेबल, नीचे रिकॉर्ड सेपरेटर, बीच में क्या हो जाएगा? दूसरा डायरेक्टरी और दूसरा डी से क्या वर्ड है भाई? डाटा फील्ड है, ठीक है भाई। रिकॉर्ड लेबल जो ध्यान रखना पहला भाग है। ईच सीसीएफ रिकॉर्ड में ध्यान रखना प्रत्येक सीसीएफ के रिकॉर्ड, रिकॉर्ड का मतलब हिंदी में क्या होता है भाई? अभिलेख। प्रत्येक सीसी के अभिलेख में, प्रत्येक सीसी के जो है रिकॉर्ड में कितने अक्षर होते हैं भाई? 24 अक्षर होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कितने अक्षर होते हैं भाई? 24 करेक्टर होते हैं। कई बार पूछा गया सीसीएफ के जो फर्स्ट जो है रिकॉर्ड में, रिकॉर्ड में, रिकॉर्ड लेवल में ध्यान रखना, रिकॉर्ड लेवल में जो है कितने अक्षर होते हैं भाई, ये ध्यान रखना आपके 24 अक्षर होते हैं। आगे देखिए।